हेलो एवरीवन, मैं vishwajeet singh आप सभी का The e nub पर स्वागत करता हूं। दोस्तों, आज की इस वीडियो के अंदर में हम एक बहुत ही इंपॉर्टेंट न्यूज़ के बारे में बात करने वाले हैं जो IGNOU से रिलेटेड है। IGNOU और NSDC ने अभी कोलेबरेट किया है आपस में, जिसके बाद जो भी स्टूडेंट्स होंगे उनको skill के ऊपर में फोकस करवाया जाएगा कि skill दिया जाएगा और skill के बेसिस पे रोजगार उन्हें मिल पाएगा। NSDC है क्या? तो नेशनल skill development corporation, राष्ट्रीय कौशल विकास निगम, जिसका मेन काम है skill को प्रोवाइड करना, कौशल को प्रोवाइड करना, इस तरह से बच्चों को तैयार करना जिससे अपनी skill के बेसिस पे उनके ईजिली रोजगार मिल सके और अपना व्यवसाय शुरू करना चाहते हैं या कुछ और करना चाहते हैं तो वो भी ईजिली अपनी skill के बेसिस पे कर सकें। skill में आता क्या है? तो कोई भी चीज़ जिसको आपको काम करने आता है, सपोज करो किसी को लैपटॉप रिपेयर करने आ रहा है, फ़ोन रिपेयर करने आ रहा है, तो क्या skill है उसका, ठीक है। कोई एप्लीकेशन चलाने आ रहा है तो वो skill है। तो skill को तैयार करना ये यहाँ पे मेन फोकस है। और इसकी ज़रूरत क्यों पड़ी? तो यहाँ पे सबसे बड़ा रीज़न ये दोस्तों, आज के समय में डिग्रियाँ बहुत होती है लोगों के पास में, बी ए, एम ए और भी बहुत तरह की डिग्रियाँ होती हैं, पर उसके बेसिस पे रियलिटी में कोई जॉब नहीं होती है मार्केट में, ठीक है। और चाहिए क्या होता है मार्केट में, अगर आप किसी कंपनी के पास जाते हो, टाटा महिंद्रा किसी भी के पास जाते हो, तो पूछते हैं भैया आपको काम क्या आता है, पर हम बोलते हैं कि हमारे पास ये डिग्री है, मैंने एमए कर रखा है, पर वो पूछते हैं काम क्या आता है, तो वहाँ पे हमें काम कुछ नहीं आता है, पर हमने एमए कर रखा है, ठीक है। तो उसके कारण से हमें जॉब नहीं मिलती है। तो उसको सॉल्व करने के लिए, उस प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए यहाँ पे दोनों आपस में कोलेबरेट कर रहे हैं और ये बहुत ही अच्छा मूवमेंट होने वाला है आज के बाद। यहाँ पे हम कह सकते हैं कि बहुत ज़्यादा पॉजिटिव मूव दिखेगा अगर जो भी स्टूडेंट्स इस कोर्स के थ्रू इनरोल करेंगे। यहाँ पे अब किया क्या जाएगा, इसके बीच में दोनों ने एक साइन किया, ठीक है, जिसमें IGNOU की तरफ से डॉक्टर आलोक चौबे जो IGNOU रजिस्ट्रार थे वो उन्होंने साइन किया, और वैद्यमणि तिवारी जो मुख्य परिचालक थे NSDC के कार्यकारी अधिकारी थे, उन्होंने यहाँ पे साइन किया। अब दोनों के साइन करने के बाद क्या होगा कि IGNOU के अंदर में नए नए कोर्सेज ऐड किए जाएंगे, ठीक है, और उन कोर्सेज का मेन मोटिव ये रहेगा कि बच्चों को skill प्रोवाइड किया जाए। वहाँ पे कुछ मोटो के बारे में भी बात करता हूँ मैं। तो यहाँ पे मोटो रखा गया, क्या क्या लक्ष्य रखे गए उनके, कि कौशल की राजधानी बनाना है भारत को, भारत को skill से पूरा स्किलफुल करना है कि मतलब जो भी रोजगार हो वो भारत के बच्चों को मिल सके, skill हो उनके पास जिसके बेसिस पे उन्हें रोजगार मिल सके। दूसरा, skill, ज़्यादा से ज़्यादा skill देने के पे फोकस करना है, शिक्षा के साथ साथ में skill का यहाँ पर लक्ष्य रखा गया, ठीक है। रोजगार दक्षता को बढ़ाना है, जो स्टूडेंट्स हैं उनको रोजगार इजीली मिल सके, इस तरह का मोटिव उनको तैयार करना है, रोजगार दक्षता को बढ़ाने का यहाँ पे फोकस रखा गया। साथ साथ में उच्च शिक्षा के साथ साथ व्यवसाय शिक्षा, ठीक है, किस तरह से हम व्यापार कर सकते हैं, व्यवसाय शिक्षा कितना इंपॉर्टेंट है, उसके ऊपर में फोकस करने के बारे में यहाँ पे बात किया गया। दोस्तों, ये जो मूव है बहुत इंपॉर्टेंट मूव मुझे लगा और ये न्यूज़ जो था आपके साथ शेयर करना जरूरी था, क्योंकि इसका लक्ष्य क्या है, इसका लक्ष्य जोड़कर रख देखा जा रहा है नेशनल एजुकेशन पॉलिसी से, जो 2020 में गवर्नमेंट ने लॉन्च किया था, उसको फोकस रखते हुए अपनी पॉलिसीज़ के अंदर में IGNOU यहाँ पे चेंजेस कर रहा है और नए नए ऑर्गेनाइजेशंस के साथ में कोलेबरेट कर रहा है, जिसके कारण से यहाँ पे नए कोर्सेज को ऐड करना चाहता है, ठीक है, जो उनका वे ऑफ एजुकेशन था उसको थोड़ा सा चेंज करना चाहता है, और जो हमारा ट्रेडिशनल वे चल रहा है कि बीए कर लो, एमए कर लो, उसके अंदर में यहाँ पे इंप्रूवमेंट लाने की ज़रूरत है और उसी के ऊपर में यहाँ पे IGNOU फोकस भी कर रहा है। यहाँ पे आप पूरा न्यूज़ पढ़ सकते हो, ठीक है, डिस्क्रिप्शन में मैं यहाँ पे न्यूज़ का लिंक भी दे दूंगा, ठीक है। और ये न्यूज़ है पूरा 29 सितंबर 2020 को एनडीटीवी एजुकेशन के अंदर में छपा हुआ था, तो वहाँ से आप इसको देख भी सकते हो, ईजिली आप पढ़ सकते हो।
ठीक है। और इसके बाद कह सकते हैं कि पॉजिटिव मूव है, ठीक है। बहुत सारे स्टूडेंट्स को जब मैंने ये बताया तो वो बहुत खुश हुए कि हमारे टाइम पे भी ऐसा होता तो हमें बहुत ज़्यादा बेनिफिट होता, ठीक है। और मेनली क्या है कि इसको बढ़ावा हमें किसको देना है, तो न्यू एजुकेशन पॉलिसी को भी देना है। तो न्यू एजुकेशन पॉलिसी के अंदर में skill के बारे में बात की गई है, ठीक है, जिसके कारण से यहाँ पे ये चीज़ें रखी जा रही हैं। इनका जो लक्ष्य है 2025 और 2035 तक का है, ठीक है, कि जो employment है रेशो है उसको बढ़ाया जाए, ठीक है, और किसी तरीके से 2035 2025 तक में, ठीक है, हायर एजुकेशन के तक जो है शिक्षा और जो व्यवसायिक शिक्षा है उसको बढ़ाकर आगे लाया जाए, ठीक है, जो भारत के अंदर में जो कमियां हैं उसको इम्प्रूव किया जाए, भारत को कौशल की राजधानी बनाया जाए, शिक्षा का राजधानी बनाया जाए, ठीक है। तो इसके कारण से ये सारी चीज़ें चली करी करी जा रही हैं। और मुझे ये बहुत अच्छा लगा दोस्तों। आपको क्या लगता है, क्या ये वर्क करेगा, IGNOU इसको क्या संभाल पाएगा, मतलब इसको सही से मैनेज कर पाएगा? आप कमेंट करके बताइए, मैं आपका कमेंट का वेट करूंगा। Thank you so much for watching me, thank you so much for listening me. और भी इस तरह से IGNOU से जुड़ी हुई जानकारी के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। Bye bye, take care, all the best.